स्वागत है दोस्तों हमारे फिर से एक नए वीडियो पे। अगर आप BPSC 2.0 में जो ऐड किया गया है वन टू फाइव के लिए वैकेंसी, वो फॉर्म भर रहे हैं, यानी कि वन से फाइव के लिए, तो ठहर जाइए। आप कोई भी फॉर्म भर रहे हैं तो पहले उसका नोटिफिकेशन पढ़िए। तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको वन टू फाइव में क्या समस्या होने वाली है, उस समस्या का समाधान कैसे करेंगे, और साथ ही साथ आपको सिलेबस के बारे में बताएंगे कि कौन सा क्वेश्चन आने वाला है, कितने नंबर का आने वाला है, कहाँ से आने वाला है, सारा कुछ ए टू जेड और फॉर्म फिलअप के बारे में डीपली इस नोटिफिकेशन में बताया जाएगा। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अभी हम लोग आ गए हैं बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि BPSC का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। ये सिर्फ क्लास वन टू फाइव के लिए जो फॉर्म फिलअप करेंगे ये उन्हीं के लिए है, सिक्स टू एट के लिए नहीं है, नाइन टेन के लिए नहीं है, इलेवन ट्वेल्व के लिए नहीं है, ये सिर्फ PRT के लिए है। तो चलिए अब यहाँ पर लिखा हुआ है सबसे ऊपर में, शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत कक्षा एक से पाँच तक विद्यालय अध्यापक के कुल नौ हज़ार चार सौ इकतीस पदों के लिए नियुक्ति हेतु दस ग्यारह दो हज़ार तेईस को प्रकाशित करते हुए विज्ञापन संख्या सत्ताईस स्लैश दो हज़ार तेईस में सम्मिलित किया गया है। उक्त पदों के लिए अनिवार्य अर्हता निम्नवत है। इसमें ये पता चला है कि कक्षा एक से पाँच तक विद्यालय अध्यापक के लिए नौ हज़ार चार सौ इकतीस पद रखा गया है, मतलब कि खाली है, उसी के लिए ये आवेदन होगा। और ये जो नियुक्ति है यानी कि फॉर्म फिलअप होगा, ये विज्ञापन संख्या सत्ताईस स्लैश दो हज़ार तेईस में सम्मिलित किया गया है, यानी कि जो वर्तमान में जो फॉर्म फिलअप हो रहा है सिक्स टू एट, नाइन टेन और इलेवन ट्वेल्व में, उसी में ये सम्मिलित किया गया है। और इसमें क्या-क्या आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है तो ध्यानपूर्वक समझिए। बहुत लोग बोल रहे हैं कि मैं बिहार का रहने वाला नहीं हूँ, क्या मैं फॉर्म फिलअप कर सकता हूँ? बहुत लोग बोल रहे हैं कि मैं 75 है सीटेट में, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ? 78 है, 80 है, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ, लेकिन मैं बिहार का निवासी नहीं हूँ। मैं सारा डाउट इस वीडियो में क्लियर कर रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पर पढ़िए पॉइंट वन में, यहाँ पर बोल रहा है भारत का नागरिक हो, यानी कि ये क्लियर कर दिया। अगर आप ये फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो आपको भारत का नागरिक होना चाहिए, यानी कि आप कोई भी स्टेट हो लाइक झारखंड, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, यूपी, तो आप एलिजिबल हो इस फॉर्म को भरने के लिए। सेकंड में आते हैं, यहाँ लिखा हुआ है राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर आहूत शिक्षा पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण हो, यथा कक्षा एक से पाँच के विद्यालय अध्यापक के लिए सीटेट पेपर वन अथवा बीटेट पेपर वन होना चाहिए। इसमें साफ क्लियर कर दिया है, सीटेट पेपर में अपेयरिंग कैंडिडेट नहीं चलेगा। जो इस बार सीटेट फॉर्म भर रहे हैं, पिछले बार अपेयरिंग ले लिए लेकिन इस बार अपेयरिंग नहीं लेगा। यहाँ पर साफ क्लियर कर दिया है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण हो, ठीक है, उस जिसमें में आपको सीटेट हो अथवा बीटेट हो, दोनों में से कोई एक होना चाहिए, आप एलिजिबल है इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए। अब आते हैं नीचे, यहाँ पर लिखा हुआ है परंतु वर्ष 2012 से पूर्व नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक जो दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण होंगे, शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्णता अनिवार्य नहीं होंगे। ठीक, यानी कि आप 2012 में से पहले नियुक्त है और आप दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण है और अभी भी कार्यरत है, तो आपको शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए एग्ज़ाम देना जरूरी नहीं है, आप उसके बगैर आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में। यहाँ लिखा हुआ है सीटेट अभ्यर्थियों के लिए बीटेट 2017 के लिए लागू प्रावधानानुसार सामान्य कोटि के अभ्यर्थियों को न्यूनतम 60% अंक, पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग एवं सामान्य कोटि की महिलाओं उम्मीदवारों को 55% अंक एवं अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा निःशक्त कोटि के उम्मीदवारों को 50% अंक के आधार पर उत्तीर्ण माना जाएगा। ये साफ क्लियर कह दिया bpsc ने। अगर आप सीटेट में, ठीक है, सीटेट में जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है जनरल वाले के लिए, ओबीसी वाले के लिए, एससी, एसटी, महिला और पीडब्ल्यूडी यानी कि हैंडीकैप, यहाँ पर साफ क्लियर कर दिया है कि अगर आप जनरल कैटेगरी का है, जनरल कैटेगरी यानी कि बॉयज़, ओनली बॉयज़, तो आपको 60%, 150 में से 60% आपको सीटेट में लाना ही होगा, यानी कि 90 नंबर। अगर आप 90 नंबर है आपका, वो भी जनरल कैटेगरी से है, तो आप एलिजिबल है। 90 नंबर से कम है आपके पास तो आप एलिजिबल नहीं हैं। एलिजिबल कौन होंगे जो 90 नंबर से कम है? पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और समान कोटि के लिए महिला, जो बी सी वन हो, बी सी टू हो या फीमेल कैंडिडेट हो, तो उनके लिए 55% अंक आपके लिए एलिजिबल है। यानी कि सीटेट में अगर आपके पास 82.5, 82.5 नहीं होता है, 82 होता है, अगर के, अगर आपके पास 82 नंबर है और आप बी सी वन, बी सी टू और फीमेल कैंडिडेट है तो आप एलिजिबल हैं। ध्यान दीजिए, एलिजिबल है। और ये मत सोचिए कि आप अगर बिहार के हैं तभी एलिजिबल है, नहीं, इसमें सब शुरू में कह दिया आप सिटीजन यानी कि नागरिक होना चाहिए भारतीय का, तो आप भारत में किसी भी राज्य से 82 लाए हैं, ठीक है, 82, चाहे आप फीमेल हो, बीसी हो, बीसी वन हो, बीसी टू हो, तो आप एलिजिबल हो बिहार में फॉर्म भरने के लिए। अदर स्टेट में अलग अलग नियम है, लेकिन बिहार में ये नियम है, अगर आपके पास 82 नंबर है, वो भी फीमेल हो, बीसी वन हो, बीसी टू हो, तो आप एलिजिबल हो। अब आगे यहाँ पर ये भी लिखा हुआ है कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा निःशक्त कोटि उम्मीदवारों को 50% अंक के आधार पर उत्तीर्ण माना जाएगा। ये कौन लोग हैं? ये एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, उनके लिए भी 50% अंक में भी अनिवार्य है, यानी कि एलिजिबल है। सीटेट में 50% अंक हो गया 150 में से 75 नंबर। अगर आपके पास 75 नंबर है सीटेट में और आप बिहार के निवासी नहीं, अदर स्टेट से आप क्वालिफाई 75 नंबर लाए हैं या 76 नंबर लाए हैं, 80 नंबर लाए हैं, 78 नंबर लाए हैं, किसके लिए? एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी। अगर आप अदर स्टेट वाले हैं तब भी आप बिहार में उस मार्कशीट से उस आपका एलिजिबिलिटी जो नंबर लाया है उससे आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी, यानी कि आपको 75 नंबर में भी आप बिहार में फॉर्म भर सकते हैं अदर स्टेट वाले। और ये सब लागू झारख झारखंड हो गया, वेस्ट बंगाल, जितने भी ऑल ओवर इंडिया में जितने भी स्टेट है सभी के लिए है। और ये बिहार को ऑलरेडी है ही है, ये अदर स्टेट वालों को भी मिल रहा है सिर्फ बिहार के फॉर्म भरने के लिए, वो भी BPSC, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ तो आपको सीटेट में कितना नंबर आना चाहिए तभी आप फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। अदर स्टेट में, अदर स्टेट में आप सीटेट में कम नंबर लाए हैं, क्या आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं कि नहीं, सारा डाउट इसमें क्लियर हो चुका है। अगर क्लियर हो चुका तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों पर शेयर कीजिए। अब आते हैं नीचे, यहाँ पर ये भी लिखा हुआ है, समझिएगा ये सारा कुछ इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर लिखा हुआ है पॉइंट थ्री में, विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा समय समय पर निर्धारित शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता धारित करता है जो निम्नवत है। आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या चाहिए सारा कुछ इसमें लिखा हुआ, आपका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, मैक्सिमम मिनिमम, अगर आपके पास परसेंटेज की भी कमी है तो इसमें ये सारा कुछ आपके लिए। इसमें सबसे पहले लिखा हुआ है फर्स्ट पैराग्राफ में, न्यूनतम 50% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक अथवा इसके समकक्ष तथा प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा दो वर्षीय, यहाँ पर लिखा हुआ है द्विवर्षीय डिप्लोमा, चाहे उसे कोई भी नाम से जाना चाहता हो। यानी कि अगर आपके पास डिप्लोमा है दो वर्षीयों का तो आप एलिजिबल हो, ठीक है। अब आते हैं नीचे नेक्स्ट पैराग्राफ में, अथवा कर करके किसी किसी का इंटर में पचास प्रतिशत नहीं है तो उनके लिए भी हम लोग समझते हैं। यहाँ लिखा हुआ है न्यूनतम 45 परसेंट अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक, ठीक है, इंटर में अथवा इसके समक्ष एवं प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा, चाहे उसे कोई भी नाम से जाना जाता हो। अगर आपके पास इंटर में 45 परसेंट मार्क्स है या उससे अधिक है और आप दो वर्षीय डिप्लोमा किए गए हैं तो आप एलिजिबल हो, आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है एक और अथवा कर करके न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक, ध्यान दीजिएगा यहाँ उच्चतर माध्यमिक में आपको इंटर में 50 प्रतिशत होना चाहिए अथवा इसके समक्ष क्या लिखा हुआ यहाँ पे, तथा चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में स्नातक यानी कि B L Ed, not a B Ed, इसमें बैचलर ऑफ एजुकेशन के लिए नहीं, ये बी एल एड कैंडिडेट के लिए कहा गया है जो चार वर्षीय को होता है। नेक्स्ट यहाँ दिया हुआ है अथवा करके न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक अथवा इसके समक्ष तथा शिक्षा शास्त्र विशेष शिक्षा में डिप्लोमा यानी कि दो वर्षीय डिप्लोमा होना चाहिए। अगर आप ये आपके पास क्वालिफिकेशन है, मिनिमम क्वालिफिकेशन, तो आप ये सिलेक्ट कर करके फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और आगे यहाँ पर अथवा करके ये भी लिखा हुआ है स्नातक अथवा प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा चाहे जिस नाम से उसे जाना जाता हो, तो आप उसे भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। परंतु पॉइंट वन में देखिएगा, कक्षा एक से पाँच तक के लिए विद्यालय अध्यापक के मूल्य कोटि के पद पर नियुक्ति हेतु शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता के में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, यतांग पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग एवं दिव्यांग के अभ्यर्थियों को न्यूनतम निर्धारित अर्हता में पाँच प्रतिशत की छूट दी होगी। यानी कि अगर आपके पास इंटर में पचास प्रतिशत नहीं है, फोर्टी फाइव प्रतिशत है, तो आप पाँच प्रतिशत की छूट ले आपको मिलेगा। फोर्टी फाइव परसेंट भी अगर ना हो तो जिसमें भी आपको हो उसमें आपको पाँच प्रतिशत का छूट मिलने वाला है, वो भी आपको किसमें, क्वालिफिकेशन में, ठीक है, जो मिनिमम क्वालिफिकेशन होता है उसमें जो प्रतिशत होता है उसमें पाँच प्रतिशत की छूट होगी। अब आगे बढ़ते हैं, कक्षा वन से फाइव उर्दू पदों पर बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड मौलाना मजहरुल हक अरबी एवं फारसी विश्वविद्यालय पटना द्वारा प्रदत्त मौलवी या आलिम अथवा किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से उर्दू में इंटरमीडिएट, वो भी कितना अंक, 50 अंकों के साथ अथवा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से उर्दू में स्नातक की शैक्षणिक योग्यता मान्य होगी। अगर आप उर्दू पद के लिए अप्लाई करेंगे, जैसे कि उर्दू से भी बहुत लोग ग्रेजुएशन किए हैं, ठीक है, बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड, उसी तरह एक मौलाना मजहरुल हक अरबी एवं फारसी विश्वविद्यालय, अलग-अलग बोर्ड होता है, कोई विश्वविद्यालय होता है जो कि स्पेशल उर्दू के लिए होता है, तो आप उससे भी उत्तीर्ण हैं या ग्रेजुएशन किए हुए हैं, वो भी 50 अंकों के साथ, 50% अंकों के साथ, तो आप ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अगर आपके पास 50% अंक ना हो, वो भी 45 हो या 46 हो, तो आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। लेकिन आपको अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग और दिव्यांग हो, ठीक है, तो आपको 50% का छूट मिलेगी, वो भी आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। नंबर 3 में यहाँ लिखा हुआ है, कक्षा 1 से 5 के लिए बंगला शिक्षकों के पद पर इंटर में 50 अंकों का बंगला अथवा किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से बंगला में स्नातक की योग्यता मान्य होगी। अगर आप किसी भी विश्वविद्यालय जो बंगला यूनिवर्सिटी होता है या बंगला शिक्षकों से आप इंटर कंप्लीट किए हैं, ठीक है, तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। हम लोग आगे बढ़ते हैं नंबर 4 पॉइंट में। यहाँ आप ध्यानपूर्वक समझिए, यहाँ लिखा हुआ है, किसी सोसाइटी अथवा ट्रस्ट के द्वारा स्थापित सर्वैच्छिक संस्थानों द्वारा प्रदत्त भाषा विशेष की उपाधि डिग्री भी विद्यालय अध्यापक पद पर नियुक्ति हेतु मान्य नहीं होगी। यानी कि अगर आप कोई एनजीओ द्वारा, जो कि एनसीईटी से मान्यता प्राप्त नहीं है, एनसीटीई से मान्यता प्राप्त होना चाहिए। अगर आप एनसीटीई से मान्यता प्राप्त नहीं है, इसमें साफ क्लियर कहा गया है, अगर आप एनजीओ द्वारा कोई भी शैक्षणिक संस्थान द्वारा आप डिग्री हासिल किए तो वो मान्य नहीं होगी, ये नॉट एलिजिबल है। अगर आप इस डिग्री से सोच रहे कि फॉर्म फिलअप कर दे तो आप गलत है, आपके ये सारा उम्मीद पर पानी फिर जाएगा, ये आप भूल से भी नहीं करेंगे, ठीक है ना। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ लिखा हुआ नोट, यहाँ पर क्लियर किया गया है कि एनसीटीई के अधिनियम 1993 के प्रवृत्त होने के पूर्व केंद्र या किसी राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थानों से अथवा एनसीईटी से अधिनियम के प्रवृत्त होने के उपरांत एनसीटीई से मान्यता प्राप्त संस्थान अथवा वैसे राज्य केंद्र शासित प्रदेश जहां राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीईटी से अधिनियम प्रभावी नहीं है तो वो एलिजिबल नहीं है, ठीक है ना। यानी कि एनसीईटी से गाइडलाइन के अनुसार आपका जो इंस्टीट्यूट है, संस्थान है, वहाँ से आपका डिग्री मान्यता प्राप्त होना चाहिए। तो अभी जैसे कि यहाँ पर आधा हम लोग पढ़े तो यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है कि उस राज्य स्लैश केंद्र शासित प्रदेश द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान द्वारा निर्गत शैक्षणिक प्रमाण पत्र मान्य होगा। जैसे कि मैंने कहा है एनसीईटी से मान्यता प्राप्त होना चाहिए। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगर इसमें कोई भी प्रोटेस्ट होगा कि वन टू फाइव में फिर से बीएड को ऐड किया जाए, फिर सुप्रीम कोर्ट में फैसला जाएगा, लेकिन फैसला वही होगा जो एनसीटी का अंतिम निर्णय होगा, वही आपको सबको मानना पड़ेगा। ठीक है, इसमें इस बार तो प्रोटेस्ट होने का उम्मीद नहीं है, इसीलिए यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है। अब हम लोग आते हैं चयन प्रक्रिया। यहाँ पर चयन प्रक्रिया क्या है, वो भी लिखित परीक्षा में। लिखित परीक्षा में आपको किस तरह देना है, यहाँ पर लिखा हुआ पॉइंट वन में विषय, फिर प्रश्नों की संख्या, फिर परीक्षा की अवधि, फिर कुल अंक, फिर अभिनियुक्ति, ठीक है ना, सारा कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। सारा का डिटेल हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखिए यहाँ विषय में लिखा हुआ है भाषा अर्हता, यानी कि इसमें तीन वो आपको ऑप्शन आएगा, उर्दू हो गया, हिंदी हो गया, बांग्ला, तीनों में से कोई एक वो आपको सिलेक्ट करना होगा, जो कि तीस मार्क्स लाना पड़ेगा। ये आप हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। ठीक, लिखा हुआ सामान्य अध्ययन यानी कि जीके और एवं विषय, सारा का डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आपको डेढ़ सौ का मार्क्स होगा इन्हीं का, डेढ़ सौ में से आपको तीन भाग में लिया जाएगा, ठीक है ना, तीन भाग में क्वेश्चन आएगा। भाग वन में आपको तीस नंबर का रहेगा, भाग टू में आपको फोर्टी नंबर का रहेगा और भाग थ्री में अस्सी नंबर का रहेगा। टोटल तीन तीनों मिला करके डेढ़ सौ नंबर हो रहा है। परीक्षा की अवधि यानी कि टाइमिंग ढाई घंटा रहेगा और जो कि कुल अंक डेढ़ सौ यहाँ पर क्लियर कर दिया गया। डेढ़ सौ में किस तरह डिवाइड किया गया, तीस, चालीस और अस्सी, ठीक है। अब हम युक्ति में क्या कह रहा है कि यह पात्र तीन भाग में होंगे, यथा भाग वन, भाग टू और भाग थ्री, जैसे मैंने कहा। और भाग वन में क्या है, भाग वन में भाषा अर्हता यानी कि अंग्रेजी एवं हिंदी, उर्दू स्लैश बंगला, इन सभी के लिए है, ठीक है ना। उसमें से आपको कोई एक सेलेक्ट करना होगा। इस भाग में अर्हतांक कम से कम तीस प्रतिशत अनिवार्य होगा, जिसमें कि आपको तीस प्रतिशत लाना ही होगा, ठीक है। भाग टू में क्या कहा, सामान्य अध्ययन के लिए प्राथमिक गणित, ठीक है, और फिर मानसिक क्षमता परीक्षण, फिर सामान्य जागरूकता, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, और फिर और फिर क्या लिखा हुआ, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, फिर भूगोल और पर्यावरण शामिल है। इन सभी पर आपको कमांड होना चाहिए। ये सारा कुछ सिलेबस में बता रहा हूँ। भाग टू में आपको क्या क्या पूछेगा यहाँ पर क्लियर कर दिया। आप आते हैं भाग थ्री में। भाग थ्री में भी सेम हिंदी भाषा, उर्दू भाषा, बांग्ला भाषा, तीनों में से किसी एक भाषा को चुन चुनाव करना होगा, ठीक है। और फिर उसी में से भी आपको अस्सी नंबर का मार्क्स होगा।
लिखा हुआ नेक्स्ट पैराग्राफ में यहाँ पर देखिए, उपरोक्त विषय पत्रों के पाठ्यक्रम एस और एन से संबंधित होंगे, यानी कि एस और एन से संबंधित होगा। अब यहाँ लिखा हुआ सामान्य अध्ययन पत्र के पाठ्यक्रम एस से संबंधित होंगे, लेकिन इसका स्तर उम्मीदवारों हेतु निर्धारित न्यूनतम अर्हता के आलोक में होगा। ठीक है, ये भी क्लियर हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट आते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ लिखित परीक्षा, यानी कि आपको एमसीक्यू वैकल्पिक यहाँ पर मिलेगा आपको चॉइस करने के लिए, यानी कि आपको एमसीक्यू मिलेगा, वो भी आप चॉइस कीजिए। यहाँ पर एक और पॉइंट में दिया हुआ है, गलत उत्तर के लिए ऋणात्मक अंक यानी कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होंगे। साफ क्लियर कर दिया, डेढ़ सौ में से आपको कहीं भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अब यहाँ लिखा हुआ ऑनलाइन आवेदन भरने की संबंधित तिथि, जो कि यहाँ पर दिया हुआ। बहुत लोग का डाउट है कि अभी जो वर्तमान में जो फॉर्म फिलअप हो रहा है, जिसमें डेट एक्सटेंड किया गया है, जिसमें लास्ट रजिस्ट्रेशन और लास्ट पेमेंट डेट सत्रह नवंबर है। बहुत लोग का ये डर है कि ये जो वन टू फाइव है ये भी कहीं सत्रह नवंबर तक तो नहीं ना है रजिस्ट्रेशन और लास्ट पेमेंट के लिए। आपकी गलतफहमी को दूर कर दीजिए, वैसा कुछ नहीं है। यहाँ पर लिखा हुआ है पॉइंट वन में देखिए, निबंधन, भुगतान एवं ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि 16 से स्टार्ट है, जो कि हो चुका है 16 नवंबर 2023। पॉइंट टू में कि निबंधन, भुगतान एवं ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 25/11/2023, यानी कि अगर आप लास्ट डेट में भी रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, लास्ट डेट में पेमेंट करना चाहते हैं और लास्ट डेट में सारा कुछ करना चाहते हैं, तो आप 25/11 तक फाइनल रात 12 बजे तक कंप्लीट करना होगा। आपको पेमेंट भी हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन भी हो जाएगा, कंप्लीट भी हो जाएगा। तो ये डर आपको ख़त्म हो गया कि 17 तारीख तक हमें पेमेंट करना होगा, वैसा कुछ नहीं है। अब यहाँ लिखा हुआ है दिनांक चार ग्यारह दो हज़ार तेईस एवं दस ग्यारह दो हज़ार तेईस को प्रकाशित विज्ञापन सत्ताईस स्लैश दो हज़ार तेईस में शेष शर्तें यथावत रहेगी। जो शर्त है, जो नियम है वो लागू रहेगा, जो सत्ताईस स्लैश दो हज़ार तेईस को नोटिफिकेशन आया था। अगर आपको कोई और डाउट है तो आ, आप हमें बेहिचक हमें Instagram पे मैसेज करें, आप हमसे सवाल पूछ सकते हैं, आपको सवालों का जवाब भी मिलेगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों पर शेयर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, आज के लिए इतना ही, बाय बाय।